व्रती सुबह से ही छट घाटों पर पहुँच कर स्नान किया और गंगा जल लाकर विशेश प्रसाद बनाने में जुड़ गई हैं वहीं शधालों ने कहा कि हम लोग काफी शद्दा पूर्वक पूजा अर्चना करते हैं और अपने परिवार के साथ साथ देश और राज की सुख सम्रिद्धि की कामना करते हैं साथ ही कहा कि छट पूजा में सभी लोगों की मनुकामनाय पूरी होती हैं नेमधर्म से इसे मानते हैं और बहुत नेमधर्म से करते भी हैं और बहुत निश्टा से माना जाता है इस पड़को नालंदा जिले के बढ़गाओं सुर्यों